हालो फ्रेंट्स नमस्कार मेरा नाम सुभो तिवारी है और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पर सुभो तिवारी ओफिशेल बेस दील फोर विल्स निराला नगर लखनू से अच्छली मैं आज मैं जो आपको वीडियो देने जा रहा हूं यह छोटी गाड़ी की काफी सूटी गाड़ियां दिखाता हूं तो देखिएगा और जैसे सब लोग उताते रहते हैं कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आये हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करिएगा और बेल आइकॉन भी जरूर दबाईएगा चलिए शुरू करता हूं दिखाता हूं आपको गाड़ी तो आगे गाड़ी खरी है मेरे पास में यह वैगनार खड़ी है तो यहीं से शुरू करता हूं है वैगनार के इसके model की बात कर लेता हूँ तुद की गाड़ी है यह नंबर लखनो का हो जाएगा और लखनो नंबर गाड़ी है चलिए पीछे से भी नंबर आ जाएगा फर्स्ट उनर गाड़ी होगी तो भीकिक है यह उसका में यह उस समय का टॉप मॉड़ल होगा था टायर बगर्स ही तो वहाथ अच्छी कंदिशन में टायर भी और बॉडि-लाइन्स अगर बात करोंसे गाड़ी यह तो बादि लाइन से ब्थ भी पिट्रृइं गारी की एक बित्रं कृट cree के भी होंगे तो तायर वकर एक दम बेदरीन कंडिशन में हैं फीछ से प्रवीब घाड़ी देखेगा आप आपको नमबर भी दिखेंगा यहां से यह भी बत्ति जीपी नमबर है इसका और अची कंडिशन में गाड़ी एक इस side को भी देखेगा तो इस side से भी देखिएगा तो । फर्स क्लास कंडिशन की गाड़ी में आपको कुछ भी नहीं करना है, सिरिफ फील डालना और गाड़ी चलाना है, बाकि जैसे जो भी गाड़ीयां बताता है आपको उसकी हम guarantee देते हैं इंटीर की अगर बात कर लेते तो इसमें फ्रंट के आपके चारो पावर बिंडो हो जाते हैं पावर स्टेरिंग हो जाएगा, थे व जाएगा, ऑड के बादे सबूस्टर के पड़े होगी है तो गालि में कुछ भी ने करना है कि अपको गाड़ी में सब्सक्रों खाता हूं आद एको सब्सक्यत्राइब बहुत अच्छी कंडिशन में रख Во गमी कंडिशन और यूठ है कि यह रहूट अट रहाुए लाय 2020 आपको लगे कि यहां यह चीज लेने वाली है तब ही इसकी बात करेंगे आ जाते हैं इसकी डिमांड पर तो जो आस्किंग प्राइज है हमारी डिमांड जो हम इसकी करते वह तीन लाग प्रचीजार रुपे की है और यह निगोसेबल है जब भी आप बैठे होंगे तो कुछ प्राइज आपका कम हो जाए है अचली में लास्टेम मेरे एक वीडियो पे एक भाई सब्सक्राइब किया था की सरजी जो भी आप कम हो जाए है यह आपका एक तकिया अलाम होगया है आपको तो कुछ चीज अइसी हैं जो सिमलेर ही होंगी और मुझे लगता है थैंक्यू आपने बताया है मुझे उसके लिए और मैंने आपका थेंक्यू उस पर भी किया था तो थेंक्यू सो मज और आप लोग ऐसा बताते रहते हैं तो मुझे भी बड़ा अच्छा लगता है कि कोई अगर मेरी कमी है या ऐसा कुछ है तो मैं उसको सही करूँगा और कोई जानकारी आपको चाहिए तो आप मुझे कॉल कर सकते हो मैं उसके लिए बताऊंगा आपको आए दिखाता हूँ आपको दूसरी गारी खड़ी है मेरे पास में अल्टो एटेंडेट है यह भी अल्टो का भी टॉप मॉटल हो जाता है अल्टो एटेंडेट भी एकसाई हो गई है भी कंडिशन आप देख रहें एवन कंडिशन गारी होगी ग्रे कलर की गारी हो गई डार ग्रे कलर है टायर जैसे मैंने दिखाया को देखे गया यह साथ की यह लगे हुए और अभी करीबन यह साथ पैंसेट परसें टायर होंगे गाडी के एक समय इधर फ्रंट से भी तो बड़िया first class condition में interior भी होगा इसके इसमें front में आगे के दो power window हो जाएंगे power steering हो गया AC हो गया गारी जो चली हुई है ये लगबख 24,000 km चली हुई है 24,157 km on recorded होगी full service record के साथ में seat cover वगरा original लगे हैं जो company से लखे आये थे वही लगे हुए है तो गारी में कुछ भी नहीं करना है आपको और चोटी गारी के साफ से इसका मैं body space भी दिखाता हूँ आपको भी देखेगा यह सब बड़ी मुझे लगता है कि धूणना पड़ता है गाडियां की इतनी कम चली और ऐसी गाडियां मिले तो बहुत ही साफ सुत्री गाडी होगी यहां से भी देखेगे एक तुम साफ सुत्री गाडी है यह स्टेफनी पड़ी हुई है यह भी अच्छी condition में ही है सारे टायर गाड़ी के साथ के लगे होंगे भी पांचो टायर साथ के ही है कोई भी टायर गाड़ी का बदला नहीं गया है बेतरिन कंडिशन की गाड़ी है मॉडल 2,16 का है BXI वेरेंट हो जाएगा ओनर फर्स हो जाएगी नंबर लकनो का हो जाएगा 24,000 किलोमेटर चली हुई है जो की और रिकॉर्डेट होगी फूल सर्बीस रिकॉर्ड के साथ में आस्किंग प्रैस पर आते हैं जो इसकी डिमांड करते हैं वो 2,90,000 रुपे की है और यह निगोसेबल है जब भी आप बैठे होंगे तो इसमें भी कुछ ने कुछ वार्गनिंग करी जा सकती है आईए एक बगल में अल्टो एटेंड और भी खड़ी होगी यह भी में दिखाता हूँ आपको कलर इसका रेड हो जाएगा रेड कलर में गाडी खड़ी होगी और बॉडि लाइन से कर बात करें तो बहतरीन कंडिशन की गाड़ी होगी टायर वगरा की कबात करूँ तो एक 2499 पचीस सो किलोमेंटर गाड़ी चली हुई है मौडल 17 का है अभी कुछ पॉलिथीन वगर अंदर लगी हुई है एक बार अंदर भी दिखाईएगा तो अभी भी कुछ पनिया साथ की ही लगी हुई है 2017 की जब गारी आई थी यह तब की कुछ जिलिया यह लगी हुई है सीट कबर अगर बात करें तो सीट कबर यह ओरिजिनल लगे हुए गाड़ी के अभी तक सीट कबर नहीं चेंज किये गया है ओरिजिनल सीट कबर पर यह गाड़ी होगी मात्र 2499 किलोमेटर चली हुई है जो की ऑन रिकॉर्ड होगी फोल सर्विस रिकॉर्ड के साथ में एक बा तो वोड़ी स्पेस भी देखिएगा बड़ी एक दमसाप सुत्रा स्पेस होगा स्टेपनी ब्राण न्यू रखी हुई है तो कुछ भी नहीं हुआ है गाड़ी में और पूरी एक्ट्वल कंडिशन गाड़ी देख रहे हैं आप छोटा मोटा मैंने कटर पॉलिस और वंपर चलाना है आस्किंग प्रैस पर आ जाता हूं जो कस्टमर की इसकी डिमांड है वो तीन लाग पचीस अजार रूपे की है और इस टाइप की कम चली हुई गाड़िया बहुत ही कम मिलती है कम मिले कहां से मिले कैसी मिल जाए तो कहां नहीं जा सकता दूसरे कुछ लोगों की जैसे कमेंट्स आते हैं मुझे या पूस्ते हैं वो कहते हैं कि प्राइज आपके महेंगे लग रहा है प्राइज देखिए आप ऐसे अंताजा नहीं लेगा पाएंगे सेकेंड हैं कार की कमपरिबिल्टी नहीं होती कि कोई भी आपने वीडियो देखा वहां के प्राइज करी जा सकती है थोड़ा बहुत कुछ भी बार्गिनिंग हो सकता है लड़ी बीडी एक्सिदेंटल गाडिया नहीं होगी इसकी पूरी तरह से गैरंटी होगी कागश पत्तर की पूरी जुम्यदारी होगी अपनी संतुष्टिक लिए आप गारी को जरूर चेक कराईए देखना चाहिए मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पर लेटेस्ट मॉडल की गाड़ी होगी मेरे पास में कुईड तो ये भी ग्रीनेस टाइप का कलर हो गया थोड़ा सा ग्रे टाइप का कलर हो जाता है और बढ़िया कंडिशन में गाड़ी होगी फर्स क्लास कंडिशन होगी गाड़ी की और ये अट्मेटिक सेग्मेंट हो जाएगा इसका आट्मेटमेंट हो जाएगा मोड़ल इसका 2020 का है और इचली हुई लगबग 10house per 10 po 55 km गाड़ी चली हुए love अन्रिकॉर्डेड होगी, फोल्ट सर्विस रिकॉर्ड के साथ में, एक बार आप अंदर से भी दिखाएगा, इंटीर की अगर बात करें तो बड़ा खुबसूरत इंटीर होगा, जिसमें आपके फ्रंट के दो पाउर बिंडो मिल जाएगे, पावर स्टेरिंग मिल जाएगी अपका नहीं करना है आपको सीट कपर में अची चंडिशन में पड़ी होई है, और मैं इसका आपका वूड स्पेस भी दिखा रहा हूं, वो भी देखेगा, तो जो भी गाडियां होंगी, पूरी गैरेंटी के साथ में होंगी और कुछ भी नहीं करना गारी में आपको 10,000 किलोमेटर गारी चली हुए है तो लगा हुआ है स्टैपनी अगर कहूं तो ब्रांड न्यू स्टैपनी रखी हुई है देखिए एक दम नई स्टैपनी रखी हुई है तो फ्यूल डैली और गारी चलाई से बितना ही करना है 2020 का मॉडल होगा यह फर्स्ट ओनर गारी होगी नंबर लखनो का हो गया है क्लेंबर हो जाएगी यह कुईट क्लेंबर चली 10,000 किलोमेटर है आटोमेटिक सेग्मेंट हो जाएगा इजी ड्राइब आस्किंग प्राइज इस यूपी 34 नंबर है वेतरिन कंडिशन में गाडी होगी ग्रे कलर की गाडी है यह एरा वरियंट हो जाएगा इसका गाडी जो चली होगी 28,500 किलोमेटर चली हुई है और रिकॉर्ड होगी सर्वीस रिकॉर्ड के साथ में तयार में अच्छी कंडिशन में होगी बॉड़ी ल दो भी मआपको रेड़ी करके देंगे बाकी जैसे मैंने बताया कि गाडी में हमारी गारेंटी होती है तो हर गारेंटी होगी वह फृस क्क्लास कंडिशन कीगाडी है बहुत सारी फीचर तो नहीं होगे यह जैसे पावर स्टेर्र ही इसमें विंड़ोस में पावर नहीं हो अगर कोई कमी बेसी भी होती तो वह भी मापको कंप्लीट करके तब देते हैं आपको कुछ भी नहीं करना है रिमांट पर आ जाता हूं इसके 2016 मॉडल की गाड़ी है और आस्किंग प्राइस की अगर बात करें तो जो इसकी आस्किंग प्राइस है वह 272,000 रुपे की है और न जैसे गिरल डीट हाँ ये का थेज़् हो जाएगा लुक अलग हो जाएगा और खास बात यह है किसमें आपको दो छीजे एकस्टा भी मिल जाएगी एकस्टा एकस्टा भी मिल जाएगा आपका उडवी जू की वैग्णार मेन ही खेले और लिए बात टो चली है लिए लगенти जो कि on recorded होगी एक बार अंदर से भी दिखाईएगा तो अंदर से कर बात करें तो आपको सारा system मिल जाता है इसमें चारो power window मिल जाएंगे power steering मिल जाएगा AC मिल जाएगा heater मिल जाएगा music system company filter मिल जाएगा पीछे wiper defourger central locking चाबी में seat cover एक हचार शी Самींद गर को अक्थ होता है और सब्सक्राइब 1 2019 सार एक लिड़ चिंद्न होता है और यख़ह पना पर उसकी अक्रारा का Xu कि Hij और निगोसेबल है जब भी बैठे होंगे तो इसमें भी कुछ ने कुछ बार्गिनिंग करी जाए सकती है प्राइज में आपका जो भी कम हो जाए प्राइज आईए आपको मैं दूसरी गाड़ी भी दिखाता हूं तो यह भी बैठे खड़ी हुई है यह नॉर्मल बैठे नार हो जाएगी दो हुचा सोला मॉडल की गाड़ी है और भी एक साई इसका भी वैरियंट हो जाएगा फरस्ट और गाड़ी है सिल्वर कलर में है और लख्णो नंबर हो जाएगी कंडिशन की अगर बात करें तो बहत की अगर बात करें तो इसमें सारा कुछ मिल जाता जो बी जर्यवत होती है जैसे आपके चारो पाहबर विंदो मिल जाएंगे पाऊस्टे निगोंगए ऐसी हो गया हीटर हो गया में पिछे वाइपर हो गया डिपागर हो गया सीटक बर आपके लेढर के हो गया मैंटिंगन के चाबी में ही हो गई तो बड़िया फस्स क्लास कंडिशन में गाड़ी होगी कुछ भी नहीं करना है एक बार मैं आपको इसकी डिगी भी दिखाता हूं विशे से तो भी देखेगा गाड़ी जो भी होंगी सब ओरिजिनल कंडिशन में चली हुई होंगी बड़िया इस पेस इसमें इंजन गेर बक्सा बैटरी ये इंकुर्वेड हो जाएगा ओनर फर्स्त हो जाएंगी नंबा लखनो के ही है बेथिन कंडिशन की गाड़ियां कुछ भी आपको करना नहीं है आस्किंग प्रैस पर आजाता हूं जो डिमांड है इसकी वो तीन लाग पशेतर रहार र और अभी गाड़ी मेरे पास में आई हुई है तो छोटे मोटे जैसे स्क्रचेज या जो भी देख रहा है पड़े हुए है तो यह भी मापको रिमूब करके ही देंगे जब देंगे तो मॉडल इसका भी एक साई हो जाएगा ओनर फर्स्त हो जाएगा गाड़ी जो चली हु 100% गाड़ी की लड़ी एक्षिनेंटल गाड़ी नहीं होगी इसकी गयांटी फच पतर पूरी दरह से complete होंगे transfer कर आके देंगे हम आपको गाड़ी अपनी संतुस्टी के लिए आप चेक कर आए दिखाएए जब आपको लगे कि हाँ यह लेने वाली है तब ही बात करेंगे आस्किंग प्राइस की बात कर लेते हैं दो लाग पैसाट जार रोपे की डिमांड करते हैं और यह निगोसेबल है जब भी बैठे होंगे तो इसमें भी कुछ ने कुछ बात करी जा सकती है जो भी प्राइस आपका कम हो जाए आए मैं दूसरी गाड़ी दिखाता हूं आपको हाई यह लास्ट गाड़ी मैं आपको इस वीडियो के दिखा रहा हूं हॉंडा की जैज तो यह भी मेरे पास में 2016 मॉडल की गाड़ी खड़ी होई है और डीजल वरियंट हो जाएगी है सेकेंड मॉडल हो जाएगा एसम्टी ओनर फरस्ट है नंबर लखनो का है सिल्वर कलर की गाड़ी है और कंडिशन की अगर बात करें तो अच्छी कंडिशन में है गाड़ी में कुछ भी नहीं करना है बाकी जैसे मैं बताता रहता हूं कि मेरे गैरंटी होती है अपनी संतुष्टी के लिए आप उसको चेकर आ सकते हैं दिखा सकते हैं टैर वगर बहुत अच्छा हो जाएगा इडि निकल गया है इटेक लिखा हुआ अभी तो यह डीजल वर्येंट हो जाएगा इसका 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 अगर कहा जाए तो इस पेस बहुत बढ़ी हाप मिल जाता है इस पेस स्टैपनी वगर आपकी यहीं पर हो गई वह भी बहुत बढ़ी हाटाय लेगर बात करें तो आपके चारों पावर बिंडों पावर स्टेरिंग एसी हीटर में जो लगे हुए है लेदर के लगे हुए अच्छा इस पेस हो जाता है पीछे डिफॉकर बगरा भी हो जाता है तो सब ही कुछ होगा गाडी में जो भी नॉर्मल चीजे होती हैं सेंटर बड़ी गाड़ी नहीं होंगी कागच पतर से ओके होंगी बाकी आप अपनी संतुष्टी के लिए उसको चेक कराई दिखाईए जब आपको लगे कि यहां गाड़ी लेने वाली है तो ही उसकी बात करेंगे अपने पास में फाइनेंस की बेवस्ता भी है तो अगर फाइने से कुछ नहीं कर रहे हैं तो बै किग अच्छी होनी चाहिए और चाहिए है और अचीरेट में सिभी स्कोर्श चेक करते हैं तो भड़या होकी घर मकान अपना होन चाहिए तो फाइनेंस हो जाता है न Ά इपी केस अगर नो इंकम प्रूफ में केस होगा तो बड़ी गारि ओ नहीं हो सकता है, जैसे आपकी Scorpio हो गई, Safari हो गई, Innova हो गई, इस टाइप की गाड़ियां नहीं हो पाएंगी, छोटी गाड़ियां हो सकती हैं, माकी अगर आप ITR देते हैं, या सैलिड हैं, तो कोई भी गाड़ी या आपने कभी finance कराया, इससे पहले track है आपके पास में, तो शोरूम हमारा बेस जील पोर विल्स के नाम से है, A30, निराला नगर, अपोजित, ICICI Bank, नियर, राम कर्ष्टमत, लखनव, मेरा नाम सुबो तिवैरी है, और मेरा मोबाइल नंबर है, 9-335-346-1113, तो आप मुझे फोन कर सकते हैं, कोई भी जानकारी ची है, तो आप मुझ ना हो, तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, कोशिश करिए मुझे ओफिशिल टाइम पर की कॉल करिए, बाकी फोन करिए मैं बताता हूं आपको, थैंक यू, थैंक यू सो मच फॉर वचिंग, बाए